जितना भी आप प्रीमिम भरेंगे उसका डबल OPD फ्री, एक्जामपल के लिए अगर आपने 25,000 रुपे का साल का प्रीमिम भराएं, तो 50,000 रुपे की OPD आपको फ्री मिलती है, इसमें, साथ ही फर्स्ट टाइम में कैसी पॉलिसी आई है, जिसको आप कस्टमाइज कर सकते है अपने हिसाब से जो आपको फीचर चाहिए, जितना चाहिए, उस हिसाब से आप उसको मॉडिफाइ करके अपनी पॉलिसी में एड़ कर सकते हैं बजाज आलियांस का My Health Care Plan, इसमें आप समिंशॉर्ड तीन लाग से लेके 5 क्रोड तक का ले सकते हैं रूम रेंट की लिमिट रहेगी, अगर आपने 10 लाग फुपे तक का समिंशॉर्ड लिया तो सिंगल प्राइविट एसी रूम ले सकते हैं, 15 लाग उससे उपर का समिंशॉर्ड लेते हैं, तो कोई साभी रूम लो, डिलक्स लो जो चाहिए, प्री 60 दिन का है, पोस्ट 90 द रूम पैथिक हॉस्पिटलाइजिशन कवर है, अब टो समिंशॉर्ड लिधियान रखेगा, रोड अम्बूलेंस, अब टो समिंशॉर्ड, मेटर्निटी बेनिफिट, मेटर्निटी बेनिफिट का भी थोड़े दें में आगे डिसकस करेंगे, यह थोड़ा डीटेल में समझ पर वीक तक नर्सका मिलेगा, अब टो टैन वीक्स, दस हफते तक काई खर्चा मिलेगा, उसके बाद नहीं देगी कंपणी, अगर आप हॉस्पिटल में एड्मिट होने के बाद, अगर आपको किसी तरह की कोई मेडिकल एक्विप्मेंट की जरू होता है, जैसे मान लीजे कान में कुछ दिक्कत आया थे, उसका इलाज कराया, अब कान की मशीन खरीदनी है, तो कान की मशीन के पैसे मिल जाएंगे, दस लाग तक की अगर पॉलिस है तो दस जार रुपे की कबरेज इसमें मिलेगी, मान लीजे अगर पर वीलचेर लेता है, वीलचेर फॉरन एक्ज थू में लिया 5 लग का और आपने 5 लाग अगर इसका यूसद कर लिया, तो आपका दोबारा 5 लाग रुपे कर देंगे, आप वह चाहए आप सेम पीबारी के लिए ले नहीं अलग बहूर इसम और बिमारी के लिए, बस बिमारी के लिए आपको एक चीज divis ध्यान रखने ह रिस्टोरेशन मेनिफिट में जाएगा उसका 5 लाग से नीचे का अगर समिन चौड लेते हैं तो एक बार रिस्टोरेशन देंगे और 5 लाग से उपर का लेते हैं तो unlimited बार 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 रिस्टोर करते जाएगे जितना मर्जी उसकरों एर लिफ्ट कवर ये 50 लाग या उससे उपर के समिन चौड लोग लेते हैं तो एर अम्बूलेंस का खर्चा और उसी में मिलेगा वैसी नी मिलेगा और अगर यूज कर लिया आपने एक बार क्लेम ले लिया तो उसी हिसाब से आपका घटेगा भी 50-50 परसंट करके रेडियूस होगा और जब आप क्लेम नहीं लेंगे तो नेक्स्टिक फिफ्टी परसंट फिर से इंक्रीज हो जाएगा तो ऐसे चलेगा इसके अंदर फैमिली विजिट अगर पेशेंट क्वाइस्पिटल में अडमिड है और घर से 200 km की दूरी पर बो हक्री होग है ती किसी एक परसंट का, कमपनी खर्चा दे लेगी आने जाने का अगर 10 लाग तक की पॉलिसी है तो 25 रोपे तक का खर्चा मिलेगा 10 लाग से हो पर तो 30 या अगर माल लीजिए, फैमिली फ्रोटर पॉलिसी लिए रखी है, उसके अंदर जो मेन मुख्या था पॉलिसी का यानि प्रोपोजर, अगर उसकी टैथ हो जाती है, तो फैमिली को एक साल का फीवर मिल जाता है प्रीमियम में, पॉलिसी चलती रही है, बस एक साल जो नेक्स्ट कोई पैसे निगट हैंगे, उसके कोई पैसे निगट हैंगे, प्री एक्सिटिंग डिजीज वेटिंग पीरेट, जो भी पुरानी बीमारी है, सारी कवर हो जाएंगे, तीन साल बाद, 36 महीने, जनरल ये 48 महीने का टाइम देते हैं कंपनी, इसमें 36 महीने दिया गया, यानि की छोटी मोटी बीमारी है, टाइफा, डेंगू, मलेरिया, डाइरिया वगर ऐसाब, एक महीने बाद से कवरिस स्टार्ट हो जाती है, पॉलिसी में, मैटर्निटी, बेबी कवर, ये सब आगे हमें अभी डिसकस करेंगें, अब ऑप्शनल कवर्स, ऑप्शनल कवर्स तीन द ये एक काम का ओप्शन है, अगर कोई भी सीरियस हो जाती है, या एक्सिदेंट हो जाता है परसन का, तो इसमें समिन चौट जितना है, अगर माल लिजे 5 लाग की पॉलिसी है, तो वह 10 लाग की हो जाएगी, मतलब बीमारी के लिए या एक्सिदेंट के लिए, कवरेज 10 ला तो मैं इसका ब्रॉशर अटेच कर दूँगा, अगर की गूगल पर जाके पॉलिसी वैडिंग यो देख सकते हैं, बजा जाले हैं, माय हेल्थ के प्लान करके सर्च कर सकते हैं, अब आगे देख लिते हैं, जो हमने कुछ आप्शन स्चोड़े थे, मैटरनिटी, बेबी जैसा मैंने शुरू में बताया था, अगर आपका साल का प्रीमें 25,000 रुपे जाता है, तो 50,000 रुपे आपको OPD में फ्री मिलती है, अब वो कैसे, देखते हैं, 50% जो आपको 50,000 के OPD मिलेगी, उसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दे जाएगा, 50% मिलेगी डॉक्टर क निकलवाई या कुछ भी है, वो procedure के पैसे जी नहीं मिलेंगे, सिर्फ consultation fees और lab test इसके अलावा कुछ नहीं, अगर आप इनकी application से आप बुक करते हैं, cashless appointment जो इनके doctor की list इसमें बनी होगी application में, उसके अंदर अगर आप cashless book करते हैं, तो अपना time वगर उसमें select कर लीजे, doctor अपना दिखा दीजे, तो 100% आपका free book होगा, कोई आपको एक रुपया भी नहीं देना, लेकिन अगर आप मान लीजे, उसके अंदर आपका पसंद का doctor listed नहीं है, तो आप उस doctor के पास जा के अपना दिखा सकते हैं, बस आपको इतना करना होगा, एक पर pre-authorization book करना पड़े application में prescription bill, और 80% refund आएगा application के case में, ध्यान रखेगा, 20% cutting है, अगर मान लीजे doctor fees 1000 रुपे है, तो 800 रुपे आपको reimburse होगे, 200 रुपे cutting है उसके अंदर reimbursement, cashless 100% मिलेगा, reimbursement के case में 80%, इसी तरह से सेम रहेगा diagnostic test के case में, इसमें भी cashless 100% रहेगा, अगर application से lab test book करते हैं, अगर reimbursement करते हैं, तो 20% उसमें cutting होके आएगी, साथ में इसमें unlimited online tally consultation, जो आजकल video consultation चली doctor से, इनकी mobile application पर booking हो जाएगी, time वगरा सब select कर लेना, और easily, आपकी online consultation हो जाएगी free of cost, कोई charge नहीं देना, unlimited मिलेगी पूरे साल आपको, free full body health check of voucher, अगर आपकी individual policy है, एक इनसान की policy है, तो एक voucher मिलेगा, एक voucher की value कुछ 32-300 रुपे, अगर आपने पूरी family के policy लिया है, तो दो voucher मिलेंगे, उतने के, कोई भी दो लोगो test करा सकते हैं, वो additional है, जो आपके 25-25 यार की OPD मिलेगी, 50 यार total, उसके additional है, ये free voucher, mobile application में cashless book होंगे, time date select कर लेना, घर पर आकर सुब अब customization, जैसे मैंने बताया, इस policy में आप customize कर सकता है, अपने plan को, तो देखते है, pre-existing disease, आपको बताया था, मैंने इसमें 3 साल का waiting period रहता है, यानि 36 महीने का, उसको आप customize करके, एक साल का भी कर सकते है, policy खरीदे time पर option आएगा, अगर आप 12 महीने करते हैं, बस premium थोड़ा स spring disease का time, एक साल हुजाएगा, एक साल, दो साल जो आपको ठीक लगे, specific disease waiting period, जो आपको surgery बगार के मैंने बताया, वो भी 2 साल का by default रहता है, उसको आप change करके, एक साल कर सकते है, premium बढ़ जाएगा इसमें भी, pre-post hospitalization, by default आपको 60 दिन और 90 दिन का मिलता है, उसको आप बढ़ा अब 2 दिन pre और 60 दिन post, यह आप कर सकते है, premium में थोड़ा सा increase होता है, लेकिन अच्छा option है करना ही चाहिए, maternity waiting period का, अगर आप long term policy लेते हैं, यानि अगर आपने policy का premium दो साल का या तीन साल का एक अठा भर है, तो आपको maternity benefit जिसमें 36 महीने का, यानि तीन साल का waiting period है, वो तक से 10 लाग किरेंग है, तो उनको 50 यह रुके तक का maternity benefit मिलेगा, maternity में जो जो मैं आपको चीज़े बताऊंगा, क्या क्या चीज़े cover है, उन सब में up to 50,000 ही मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा, यह waiting period का मैं बता चुका हूँ, दो delivery, up to two delivery इसमें cover रहेंगी maternity benefit में, 45 years age तक, lady age, 45 years हो निचे सुपनी, delivery, cesarean हो, normal हो, दोनों तरह से cover है, अगर child abortion होता है, legally आप doctor prescription से और lawful तरीके से अगर आप child को abort करते हैं, तो वो भी coverage है, उसका भी आपको खर्चा मिलेगा, complete prenatal and postnatal, यानि pregnancy जब चली है, पूरी ताइम का pregnancy चला है, यानि prenatal, और delivery के बा surrogate mother covered, आजकल surrogacy वाला system चल रहा है, अगर किसी दूसरी lady के तरुप कर child born होता है, तो उस lady के surgery वगारा का, जो भी maternity का रहता है, तो उसको भी coverage मिलेगी, जो actual mother को मिल रही थी, इसके अदर ये एक अच्छा option दे रहे है, surrogate mother का, जो पहले coverage नहीं होगा करती थी, cover for complications, जैस खुद की out of pocket expense से, तो कल को, IVF के बाद कल को कभी कोई दिक्कत आते है, कोई complication आते है, तो जो उस टाइम, इलाज होता है, जो भी operation वगारा, जो भी होगा, जो खर्चा होगा, वो बजा जाल यांस, वो बैर करेगी, वो इस policy calendar, लेगिन lady की age 45 years age तक होनी चाहिए, जैसा पह 10,000,000 रुपे तक की policy है, तो 50,000 रुपीज ही मिलेंगे maternity benefit के, चाहिए खर्चा कितना ही आए, company आपको 50,000 रुपर नहीं देगी, एक रुपे अभी, newborn baby cover, अब बच्चे के जन्न के बाद भी coverage मिलेगी, बच्चे को, waiting period वही रहेगा, अगर आपने normal एक साल का प्रीमेंबर पड़ेगा, 2 साल या 3 साल का, तब आपको ये waiting period एक साल reduce होगा, maternity में भी और newborn में भी, बस आपको ये धियान रखना है, जब भी newborn baby हो, तो 3 महीने के अंदर अंदर उसकी intimation company को दे दे नहीं है, तभी आपको coverage मिलेगी newborn baby cover, जो भी बच्चे को बिमार पढ़ता कुछ आएगा, उस renewal तक जो भी बच्चे का खर्चा आएगा, विमारी का, वो सब company bear करेगी, बाकी renewal के time पर आपको बच्चे को add करना पड़ेगा, तब आगे उसको continuous coverage मिलेगी, अगर renewal को बच्चे को add नहीं किया, तो आगे बच्चे की coverage खतम हो जागी, बाकी जो members है, बस उनी को खर्चा मिला करेगा, अब discount देख लेते हैं, माई healthcare plan अगर आप लेते हैं तो इसमें discount भी है, कुछ जालग अलगतर आखे हो, बतायता हूँ, जोनल discount, जोनल discount क्या होते हैं, companies ने कुछ area decide कर रहे है, zone A, B, C, zone A एक अंदर देख रहे हैं, कौन से share है, B में, C में, zone A में सारे बड़े-बड़े share आते हैं, यहाँ पर खर्चे जादा होते हैं, तो यहाँ पर premium भी पूरा रहता है, अगर कोई zone B में रहता है, और वो policy खर रहता है, तो माल लीजिए, अगर किसी ने zone B में policy खरीदे है, और वो डैली में आगे अपने treatment कराता है, तो generally अभी क्या वक्ता है, उसके case में co-payment लग जाती है, 10% या 20% company पैसे काट के देती है, अगर माल लीजिए, एक लग का bill भेजा है, तो क्योंकि उसने policy तो सस्ती ज ज्यादा महांगा करा लिए, डैली में जा गए, तो company ऐसे case में 10-20% पैसे काट लेती है, एक लाग का claim है, तो 80,000 पास करेगी, 20,000 काट देते हैं, लेकिन इस policy में वो चीज़े applicable नहीं रहेगी, company ने पूरी छूट दी रखी है, आप अपने, आजकल वो KYC होने लग दिए, KYC की तुरू address verify हो जाता है, जिस भी address, आप कहीं भी ले लो, पूरा all over India, A, B, C, zone, zone सा भी है, आपको पूरे पैसे मिलेंगे, कहीं भी treatment कर लो all over India, आपको पूरा 100% cover मिलेगा, ये खास feature है इसके अंदर, Long term discount, अगर आप दो साल या तीन साल का इक अठा premium भरते हैं इस policy में, दो साल का भरने पर चार परसेंट का discount है, तीन साल का भरने पर आट परसेंट का discount है, Early entry discount, अगर policy में जितने भी members, अगर मालने जिए family floater policy लिए, तीन लोग, चार लोग जितने भी है, तो अगर जो highest, जो सबसे बड़ा policy के अंदर, अगर उसकी age 35 से उससे नीचे है, तो उनको 5% का discount मिलेगा, policy खरीते time पे, बस शर्त ही रहेगी, long term opt करनी पड़ेगी, इसमें प्रीमिम का idea बता जिता हूं, अगर मालने जिए two adult और two child, अगर मिलके चार लोग की policy है, और सबकी age 40 years से नीचे, एक standard हम लेगे चलते है, 45 साल से नीचे उनकी age है, तो premium उनका कुछ बैठेगा 25,000 रुपे, plus tax, जो की हो जाएगा 25,000 रुपे, तो ऐसे में क्या होगा 25,000 र without tax, तो 25,000 रुपे का double, यानि 47,000 रुपीज का उनको OPD benefit मिलेगा, 25,000 doctor consultation के लिए, और 25,000 lab test के लिए, बाकी जो unlimited consultation, voucher बगरा हो है, वो सब है, अगर आप चाहे तो अपनी किसी और company में चलरी policy को port करके भी ये plan ले सकते हैं, लेकिन बस एक बात का ध्यान रखेगा, अगर आपके पुरानी policy में maternity benefit cover नहीं है, और क्योंकि इस policy में maternity है, तो आपका maternity का fresh waiting period start हो जाएगा पहले दिन से, यानि आपको अगर एक साल का premium pay करते हैं, तो 3 साल का तो 2 साल का waiting period लग जाएगा maternity के लिए, इधियान रखेगा बस, तो यह है बजाज का my health care plan, अब आपको ए कोई चीज रहा गई हो तो आप comment box में पूछ सकते हैं, thank you